नगरे निकायों के चुने हुए जनप्रतिनिद्यों ने भाश्वा के जूट को जागर किया है ये बात पूर्व मंत्री सज्जन सिंग वर्मा ने कही और बीजेपी पर जम का निशाना साधा प्रदेश के पूर्व कैबरिनर मंत्री एवन कॉंगरेस के वरिज टुनेता सज्जन सिंग वर्मा ने नगरे निकायों के चुने हुए जन प्रतिनिद्यों द्वारा शिवराज सरकार के मंत्री भुपेंदु सिंग के निवास पर धर्ना दिये जाने पर भाश्वा वर्मा ने कहा कि प्रदेश के 380 नगरिये निकायों के अध्यक्षों तथा चुने हुए जन प्रतिनिद्यों ने धरना दे कर अपना विरोध दर्सकर शिवराज तथा भाश्वा की जूटे सरकार को अगा किया है वर्मा ने कहा कि शिवराज सरकार ने सभी जन प्रतिनिद भाश्पक इस जूट के कारण अपने पदों पर जाकर दुबारा बैट गए और जब सरकार ने संदर में प्रस्ताफ पास नहीं किया तब उन्हें अपमानित होना पड़ा चार से छे दिन कुरसी पर बैटने के बाद उन्हें संदेश में राक कि उनका कारिकाल नहीं बढ़ा जा रहा है इससे अपमानित होतकर इन जन्प्रतिने दियों ने चनावों का बहुषगार करने तथा इस्तिफा देने का मन्द बनाया है उन्हों ने कि कि यह जूट परोसने की आदत भारतिय जुन्ता पार्टी की परंपरागत रही है और जन प्रतिने दियों ने जो नेरने लिया है वह सही नेरने लिया है कि वह लोग जूट के साथ नहीं रहेंगे तथा वह कॉंग्रिस के साथ आएंगे इंदौस सती श्वर्मा के मध्य प्रदेश के 380 नगरी निकाए नगर पंचाय नगर पालिका के अध्यक्चों ने और पार्शदों ने उपेन सिंग जी के घर पे घर ना देके भाज़ापा की जूटी सरकार को आगा किया है कि आपने हमें हमारे सामने जूट परोसा है आपने केबिनेट में इस बात को सर्चा करने की बजाए आपने कहा कि हम आपका कारिकाल बढ़ा रहे हैं स्वस्थी नगरी निगाय के अज्जक्च और पार्शद होगा कई लोग उनमें से जाके अपने सीट पर बेट गए जब भाज़ापा ने ये प्रस्ताव पास नहीं किया तब उनको अपना अपमान लगा कि उनको कुर्सी पर जाके बेट गए चार ची दिन बेटे और फिर मेंसे जा गिया कि आपका कारिकाल नहीं बढ़ाया जा रहा है ये जूट परोस्ने की आदत भारती जन्ता पार्टी की परंपरा कद रही है और उन्होंने जो निड़ने लिया तीन सो अस्ती नगरी निगाय कि चुनेवे स्थी निड़ने लिया कि जूट का साथ नहीं दें लेकिन भजबा का साथ नहीं देंगे अंद में कॉंग्रिस के साथ खड़ा होना परेंगे